आपसे अगर कोई पूछ ले, in future, if somebody will ask you, what is anode and what is cathode, no, you don't have to say कि anode इसको कभी भी charge के हिसाब से मत बताने का, क्योंकि anode और cathode charge के हिसाब से change होते रहते हैं, तो कैसे बताओगे तुम, anode क्या होता है, क्या आप answer कर सकते हो, I'm asking a simple question, what is anode, so, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे, so, आपको समझाता हूँ, आज के बाद तुम कभी नहीं भूलोगे, नहीं भूलोगे ना, आज के बाद तुम्हें हमेशा याद रहेगा, तो मैं आपको बताता हूँ, कि actually, अगर आपको अगली बार से कोई पूछे की, anode क्या होता है, don't say कि यह negative terminal होता है, या फिर दोंट से यह positive terminal होता है, that depends कि आपका cell कौन से है, समझ मैं है तो वो गलत है, तो अगर कोई तुमसे पूछे कि क्या होता है, anode मेरे प्यारे बच्चों, anode वो टर्मिनल है, जहां पर oxidation होता है, यह इसकी pet definition है, जहां जिस terminal पर oxidation होता है, उसे anode कहते हैं, तो cathode किसे कहते हैं, cathode वो टर्मिनल होता है, जहां पर reduction होता है, यह pure definitions हैं, और एकदम 100% correct definitions है, 100% correct definitions है, बहुत कम बच्चों को पता होती है, यह सब चीजें, anode वो टर्मिनल है, जहां oxidation होता है, cathode वो टर्मिनल है, जहां reduction होता है,